हेलो दोस्तो नमस्कार कैसे हैं आप सब स्वागत आप सभी काच्छी टिप्स योटूब चैनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा काच्छ का टूटना सुब है या एशुब इसके अलावा काच्छ से जूड़ी हुई बहुत सारी बातें बताऊंगा आप इस वीडियो को सुरू से अंततक पूरा देखिएगा हमारे घर में काच्छ के बरतन या फिराईने होते हैं और इनका हम इस्तमाल करते हैं कई बार हमारी लापरवाई की बज़े से याद जाने अंजाने में ये तूट जाते हैं अइसे में कुछ लोग जियादा गबरा जाते हैं और वो सोचते हैं कि कुछ ऐशुब होने वाला है जबकि ऐसा कुछ नहीं होता हम आपको बता दें वास्तु सस्तर की मानें तो काच का तूटना काफी शुब माना जाता है अगर आपके घर में काच तूटता है तो इसका मतलब है कि कुछ ऐशुब होने वाला था जिसे काच ने तूट कर होने से रोक दिया इसका साफ मतलब होता है कि कुछ ऐशुब होने वाला था जो काज की टूटने की वज़े से तल गया है अब आपको गबराने की आओ सकता नहीं है आप इस बात का ध्यान रखें कि जो टूटा हुआ काज है या जो बर्तन है या सीसा है जो भी है उसको आप घर में ना रखें उसे तुरंत घर से बाहर फैंक दें अगर आप इसे घर में रखेंगे तो घर में ना कारातम कुर्जा फैलती है जिससे आपके कारियों में बादा आती है इसलिए आप उसे जल्दी से जल्दी घर से बाहर निकाल दें इसके अलावा अगर आपके कोई खिड़की में या दरवाजे में काच लगा हुआ है और उसमें क्रैक आ गई है यानि द्रार आई हुई है यानि तूटा हुआ है तो आप उसे जल्दी से जल्दी ठीक करवा लें लंबे समय तक रखा हुआ ऐसा काच एशुब होता है और यह कोई विवाद का कारण बन सकता है घर के सदस्य बिमार हो सकते हैं इसलिए आप इस गल्दी को बोल कर भी ना करें अगर तूटा हुआ है तो उसे निकल लवाएं और उसकी से जगर नया लगवा लें इसके अलावा हम आपको बता दें बैडरूम में कभी भी आईना नहीं लगाना चाहिए बैडरूम में आईना लगाने से पती पतनी के बीच में लड़ाई जगड़े होते रहते हैं और अगर सोतिस में आपका परतिवे माईने में नजर आ रहा है तो उस पर कोई कपड़ा डाल दें आप इसके अलावा जो गोल सिसा होता है जो गोल आईना होता है वो कम सुब माना चाहता है इसलिए आप उसको गोल को कभी भी ना खरी दें इसके अलावा वास्तु के मताब्बिक घर में आईने लगाने के लिए उत्तर और पुरो की दिशा में सांसुब मानी जाती है आपको घर में अगर आइना लगाना है तो आप उत्तर और पुरो दिशा की और लगाएं इस दिशा में आइना लगाने से प्रेसानियां धीरे धीरे दूर चली जाती है अगर घर में आपके कोई काच तूट जाता है तो आप किसी को बताएं नहीं उसको चुपचाप घर से बाहर फैंगाएं यही सही रहेगा ऐसा करने से घर में नकारातम कुर्जा नहीं आएगी आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो पसंदा है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें धन्यवाद